बस अपने कान में लहसुन रखें और नतीजे देखकर दंग रह जाएँगे। आपने कभी सोचा भी नहीं होगा ऐसा करने का। पर जब कारण जानेंगे तो यह आसान तरकीब आजमाने दौड़ेंगे। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, यह बहुत काम आएगा। लहसुन एक खाद्य पौधा है जो दुनिया भर में उगता है, खाने में मसाले के रूप में इस्तेमाल होता है। पर बहुत कम लोग जानते हैं कि लहसुन के और भी फायदे हैं जो मैं इस वीडियो में बताऊँगा। कान में लहसुन रखने के फायदे बताने से पहले मैं लहसुन के कुछ अन्य उपयोगी इस्तेमाल बताऊँगा। मुंहासे और फूंसियों से लड़ता है। लहसुन के एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण मुंहासों के बैक्टीरिया से लड़ते हैं। इसके लिए लहसुन को पीसकर पानी में घोल लें। फिर इस पेस्ट को प्रभावित जगह पर लगाएँ और कुछ मिनट रहने दें। फिर धो लें। आप बड़ा फर्क देखेंगे। फिर कभी मुंहासे नहीं होंगे। यह डैंड्रफ से छुटकारा पाने के लिए भी बहुत अच्छा है। यह आम समस्या है और रूसी से पीड़ित लोग जानते हैं कि यह कितना कठिन है। तो लहसुन आपका समाधान हो सकता है। इसके लिए चार लहसुन कलियाँ कद्दूकस करें और एक चम्मच जैतून का तेल मिलाएँ। फिर इसे कमरे के तापमान पर एक या दो दिन के लिए रखें। समय बीतने के बाद मिश्रण को सिर की त्वचा सहित पूरे बालों पर लगाएँ। तेरह मिनट के लिए छोड़ दें। फिर सामान्य रूप से धो लें। डैंड्रफ गायब हो जाएगा। सर्दी के लक्षणों में सुधार करें। लहसुन की एक कली काटें और गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए डालें। फिर बस छान लें। यह एक शक्तिशाली प्राकृतिक सिरप है जो सर्दी के परेशान लक्षणों को कम करेगा। अब जब आप लहसुन के अन्य उपयोग जानते हैं, मैं बताऊँगा कि कान में लहसुन क्यों डालें। आपको बस लहसुन की दो कलियाँ लेकर काटनी है। फिर उन्हें एक चम्मच जैतून के तेल के साथ कड़ाही में डालें। इस मिश्रण को तेज आँच पर सुनहरा होने तक पकाएँ। जब ऐसा हो जाए तो आँच बंद कर दें। अब तरल को एक बर्तन में डाल दें। ठंडा होने पर रुई को तरल में डुबोकर कान में रखें तीन मिनट के लिए। यह कान दर्द से राहत देगा, जो अक्सर सूजन या संक्रमण से होता है। अगर आपको कोई लक्षण लगता है तो नीचे बताएँ कौन सा है। तो बस इतना ही। आशा है आपको पसंद आया हो।